Welcome back viewers. Stuffed mango kulfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है और उसे मैंने रख दिया है फ्लेम के ऊपर। यहाँ पे मैंने आधा लीटर FULL CREAM MILK ले लिया है और इसे हम सबसे पहले पैन के अंदर, गरम-गरम पैन के अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे ऐड कर दिया है और सबसे पहले हम इसमें एक उबाल आ जाने देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो दूध है इसमें उबाल आ चुका है। तो अभी हम फ्लेम को कर देंगे लो, क्योंकि हमें दूध को क्या करना है, बिल्कुल रिड्यूस कर लेना, आधा कर लेना और हमें इसकी रबड़ी तैयार कर लेनी है, जिसे हम कंडेंस मिल्क भी कहते हैं। तो हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे। अब यहाँ पे ये जल्दी से थिक हो जाए इसलिए मैं यहाँ पे दो चम्मच खोया या मावा जो है उसे ऐड कर रही हूँ, ताकि ये जो दूध है हमारा जल्दी से कंडेंस हो जाए। तो यहाँ पे आधा लीटर दूध के लिए मैंने दो बड़े चम्मच मावे का इस्तेमाल किया है। अभी देखिए इसे हम लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। इसमें बेहतर अरोमा के लिए मैं यहाँ पे ऐड करूंगी इलायची पाउडर। तो यहाँ पे मैंने इलायची पाउडर जो है इसको ऐड कर दिया है। और स्वाद के लिए हम यहाँ पे ऐड करेंगे चीनी। चीनी को आप अपने अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं। अगर आप चीनी स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंगो से इसमें कुल्फी के अंदर अच्छी मिठास आएगी। और यहाँ पे देखिए हमारा जो दूध है ये बिल्कुल कंडेंस हो चुका है, कम हो चुका है। अगर आप देखें तो बिल्कुल आधा हो चुका है। तो अभी हम फ्लेम को कर देंगे बंद और बंद करने के बाद से हम रबड़ी को अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। इसे हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो चलिए अभी हम मैंगो के स्टफिंग की तैयारी करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो पक्के आम धुल के साफ करके ले लिया और सबसे पहले हम इसके टिप को इस तरह से कट कर देंगे। और यहाँ पे हम कोई नुकीली छुरी का इस्तेमाल करेंगे और इसका जो बीज है उसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, उसको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए चाकू की मदद से मैंने इसका ये जो बीज है और साथ में थोड़ा सा पल्प मैंने निकाल के यहाँ पे जो हमारा आम है उसके अंदर मैंने एक कैविटी तैयार कर ली है। सेम चीज हम अपने दूसरे आम के साथ भी दोहरा लेंगे, उसका भी जो सीड है हम उसी प्रोसेस से निकाल लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा पल्प या जूस है उसे निकाल लेंगे और इसे हम किसी, किसी बेस पे रख देंगे। अभी देखिए रबड़ी हो चुकी ठंडी, तो इस कैविटी के अंदर, मैंगो कैविटी के अंदर हम रबड़ी को भर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इक्वल इक्वल अमाउंट में रबड़ी को दोनों मैंगो कैविटी में भर दिया है और हमने जो इसके टिप को काटा था उससे हमने इसे कवर कर दिया है। अब हम लगभग छह घंटे के लिए इसे फ्रीजर के अंदर रख लेंगे। और अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स छह घंटे हो चुके हैं और यहाँ पे अभी हमारा जो कुल्फी है वो बनके तैयार है। तो इसे हम इजीली इस तरह से डीमोल्ड कर, कर लेंगे। और यहाँ पे हमने दोनों आम को डीमोल्ड कर लिया है। अब इसे हम इस तरह से इसके छिलके को किसी भी छिलनी की मदद से निकाल लेंगे। इसका छिलका जो होता है वो बहुत टफ हो जाता है फ्रीजर से निकालने के बाद, तो इजली हम छिलके को निकाल लेते हैं और इस तरह से हम अपने मनचाहे पीसेस में इसको काट के कर लेंगे तैयार। तो यहाँ पे देखिए दोनों आम के पीसेस को मैंने काट के तैयार कर लिया और यहाँ पे हमारी STUFFED MANGO KULFI तैयार है। चाहे तो आप ड्राई फ्रूट या टूटी फ्रूटी से आप इसको सजा के और इसके बाद से हम इसे बिल्कुल ठंडा ठंडा सा सर्व करेंगे। Thank you so much for watching.